हेलो दोस्तों, मैं हूं मीर और आज मैं एक्सप्लेन करूंगा एक सच्ची घटना पर बनी मूवी Escape From Pretoria को, जो 2020 में आई थी। इस मूवी की रेटिंग की बात करें तो इसे पॉजिटिव रिस्पांस मिला था, साथ ही ऑडियंस ने इसे काफी पसंद किया है। इस मूवी के लीड रोल में हमारे हैरी पॉटर मतलब डैनियल रेडक्लिफ है और इस मूवी की कहानी किसी राइटर ने नहीं लिखी, बल्कि इसकी कहानी उस आदमी की किताब पर बेस है जो सच में प्रिटोरिया जेल से भागने में कामयाब हुआ था। So without wasting much time चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर से होती है। ये वो समय था जब आधा साउथ अफ्रीका जल रहा था, क्योंकि उस समय रेसिज्म मतलब काले गोरे का भेदभाव चरम पर था। गोरे पुलिस वाले काले लोगों के बच्चों को जानवरों की तरह मार रहे थे। उस साल टिम जेंकिंग और उनके दोस्त स्टेफन ली का ग्रेजुएशन खत्म हुआ था। जब उन्हें समझ में आया कि स्किन का रंग काला होने की वजह से लोगों को इंसान नहीं समझना ये इंसानियत नहीं है, तब दोनों एएनसी मतलब अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस पार्टी की मुहिम में शामिल हो गए। एएनसी का लक्ष्य था अफ्रीका को एक डेमोक्रेटिक कंट्री बनाना, जहां हर इंसान को समान माना जाए, चाहे वो किसी भी कलर या किसी भी जगह का क्यों ना हो, जैसे एशिया। फिर हम टिम को दो बैग्स के साथ देखते हैं। उसके सामने ली खड़ा था। टिम एक बैग कचरे की पेटी के पास रखता है और एक बैग दूसरी जगह। वही ली भी एक बैग किसी कार के पास रखता है। टिम के थोड़ी दूर जाते ही पहला बम फटता है, लेकिन ये कोई विस्फोटक बम नहीं था, बल्कि उस बम से पॉम्पलेट उठते थे जिसमें लोगों को रंग भेद के खिलाफ आवाज उठाने के अभियान में शामिल होने के लिए इंकरेज किया जाता था। लेकिन उन दोनों के निकलने से पहले वहां पुलिस आ जाती है और दोनों वहां से भाग नहीं पाते। फिर हम टिम को कोर्ट में देखते हैं। ऑफिसर के जाते ही टिम के पास उसकी गर्लफ्रेंड डेफनी आती है, जो उसके लिए कुछ पैसे लाई थी। पैसे उसे छुपा कर रखने होंगे, अगर जेल में उसके पास पैसे मिले तो उसकी सजा 12 साल बढ़ा दी जाएगी और उसे अपील भी नहीं करनी है। और वैसे भी टिम किसी फांसीवादी कमीने जज से माफी नहीं मांगने वाला। डेफनी उसके जूते में पैसे छुपा देती है और दोनों अलग होते हैं। फिर टिम बाथरूम में उन पैसों को प्लास्टिक में रखकर उन्हें किसी छोटी ट्यूब जैसी चीज में रखता है, फिर उसे अपने बट होल में डाल देता है। फिर दोनों की सुनवाई होती है और जैसा टिम ने कहा था, जज भी कमीना फासिस्ट था। उसके मुताबिक एएनसी की सभी वर्ग और कलर के लोग एक जैसे हैं, ये एक खतरनाक सोच है। उसके हिसाब से काले लोग इंसान ही नहीं होते। अब इस पॉम्पलेट बम ब्लास्ट का मास्टरमाइंड टिम है, इसीलिए जज उसे 12 साल की सजा सुनाता है और ली को 8 साल की, वो भी प्रेटोरिया के गोरों की जेल में। ये फैसला सुनकर टिम और ली के पेरेंट्स रोने लगते हैं, साथ ही डेफनी भी। जेल जाने से पहले ली कोर्ट के रूम से भागने की कोशिश करता है, लेकिन भाग नहीं पाता और पुलिस उसे पकड़ लेती है। फिर उन्हें प्रिटोरिया जेल के बाहर लाया जाता है, जहां बाहर जेल का वार्डन उनसे मिलता है। वो भी फासिस्ट ही था। वो कहता है उन्होंने गोरे लोगों के साथ धोखा किया है और अब वो यहाँ सड़ेंगे। फिर जेल का मेन गार्ड मोंगो उन्हें रूल्स बताता है कि जेल में कोई भी पेन, रेडियो, अखबार रखना अलाउड नहीं है, पार्सल छह बाई चार इंच से बड़ा नहीं होना चाहिए और जेल में कोई भी पॉलिटिकल बातचीत नहीं करेगा।
विजिटर महीने में एक बार ही आ सकते हैं, वो भी सरकार की अनुमति से। फिर उन दोनों की चेकिंग होती है। अपने सेल की तरफ जाते हुए दोनों जेल को ध्यान से देखते हैं। सेल के कॉरिडोर में जाने के लिए ग्रिल का एक इलेक्ट्रिक दरवाजा था। टिम उसे ध्यान से देखता है। फिर वो सीढ़ियों से होते हुए पहली मंजिल पर जाते हैं। उनके सेल के पहले भी एक ग्रिल का दरवाजा था। ये सभी दरवाजे चाबियों से खुलते थे। फिर मोंगो टिम को उसके सेल में डालता है। सेल में एक ग्रिल का दरवाजा था, उसके बाद एक स्टील का दरवाजा, दोनों ही चाबियों से खुलते हैं। ली को भी कोठरी में डालने के बाद मोंगो चला जाता है। दोनों के ही कमरे एक दूसरे के बगल में थे। दोनों ही दीवार पर टैप करके कम्युनिकेट करते हैं। इस कॉरिडोर में सभी एक्टिविस्ट को ही रखा जाता था। उस रात टिम सो नहीं पाता। अब पहला दिन होता है और जागने की बेल बजती है। कुछ ही देर बाद वहाँ मोंगो आता है और एक एक करके सभी के सेल्स खोलता है। फिर सभी बाहर आते हैं और लाइन से बाहर जाते हैं। मेस में नाश्ता लेकर टिम देख रहा था वो किसके पास बैठे। वहाँ नीले कपड़ों में भी कैदी थे, जबकि टिम के कपड़ों का कलर ग्रे था। नीले कपड़े वाले कैदी टिम को घूर कर देख रहे थे। तभी उसके पीछे एक बूढ़ा आदमी आता है और उसे अपने साथ एक खाली टेबल पर ले जाता है। वो आदमी टिम को बताता है नीले कपड़े वाले लोग खूंखार कैदी है, जैसे खूनी और रेपिस्ट, उनके साथ वो कभी ना बैठे। तभी उनके पीछे ली नीले कपड़े वालों के साथ बैठने वाला था। तभी सभी ग्रे कपड़े वाले आवाज करने लगते हैं। ली को इशारा समझ में आता है और वो फौरन टिम के पास आकर बैठता है। इस आदमी का नाम डेनिस है और सभी ग्रे कपड़े वाले लोग एक्टिविस्ट है। तीनों के बात करते समय वहाँ का क्लीनर कुछ आवाज कर देता है। मोंगो उसके पास जाता है और तीन बार आवाज करने के लिए उसे तीन बार स्टिक से मारता है, वो भी सिर्फ इसीलिए क्योंकि वो बेचारा काला है। सभी नीले कपड़े वाले ये देखकर एंजॉय कर रहे थे, जबकि ग्रे कपड़े वालों को ये देखकर बहुत गुस्सा आ रहा था। बाहर एक्सरसाइज करते समय डेनिस उन्हें जेल की जानकारी देता है। जेल की दीवारें 20 फुट की है, जिनके ऊपर कटीली तारें लगी है। साथ ही सर्च लाइट लगे हैं जो अंधेरा होने से सुबह होने तक चालू रहते हैं। साथ ही दीवार पर स्नाइपर तैनात है, जिन्हें लोगों को शूट करना बहुत अच्छा लगता है। वो लोग किसी भी दिशा में सुरंग नहीं खोद सकते क्योंकि वो वापस जेल में ही आ जाएंगे। लेकिन उनके सामने एक दीवार है जिसकी दूसरी तरफ कॉमन रोड है। फिर डेनिस कहता है हर नया कैदी यही सोचता है कि वो यहाँ से भाग निकलेगा, लेकिन यहाँ से भागना नामुमकिन है। वो उन्हें भागने की कोशिश करने से मना करता है क्योंकि यहाँ से आज तक कोई भाग नहीं पाया। कोशिश करने वाले मारे गए। उन्हें लियोनार्ड नाम का आदमी देख रहा था। लियोनार्ड उनके पास आकर कहता है डेनिस सभी नए कैदियों को ऐसे ही डराता है, इसीलिए वो उससे बात नहीं करता। वो भी बताता है यहाँ से ज्यादातर भागने की कोशिश करने वाले जेल से बाहर नहीं जा पाए, लेकिन कई घटना पहली बार होती है। लियोनार्ड भी यही मानता है। वो बताता है सेल की दीवारें ठोस सीमेंट से बनी है, अगर वो अपने सेल से बाहर निकलने का कोई रास्ता ढूंढ लेते हैं तो उसे जरूर बताए क्योंकि वो उनके साथ है। उन्हें बात करते हुए वार्डन भी देख रहा था। अब तेईस दिन बीत चुके थे। उन्हें एक बोतल दी गई थी जिसमें वो पानी या काम करते वक्त कॉफी या चाय रख सके।
उस रात टिम अपने दरवाजे के की होल को ध्यान से देखता है और कई रातों तक वो लॉक को देखता रहा। उसके दिमाग में सैकड़ों आइडियाज आए और उसके बाद और सैकड़ों आइडियाज। बाद में उसे ऐसा लगने लगा जैसे वो लॉक उसे घूर रहा है। लेकिन एक दिन उसे समझ में आया किसी भी काम को शुरू करने हर बात जानना जरूरी नहीं, बल्कि सबसे जरूरी एक बात जानना है। वो समझ में आ जाए तो अपना काम शुरू कर देना चाहिए। फिर एक रात गार्ड के जाने के बाद टिम पेपर लेता है और उसे रोल करके अपने लॉक के की होल में डालता है। पेपर वापस निकालने पर उसे समझ में आता है लॉक कितना गहरा है। वो अपने पास की पेंसिल तोड़ता है। आखिरी टुकड़ा तोड़ने पर पेंसिल बड़ी मुश्किल से टूटती है। फिर वो लियोनार्ड को बताता है उसे यहाँ से भागने का तरीका मिल गया है। लियोनार्ड को कोई सुरंग नहीं खोदनी थी, लेकिन टिम कहता है वो सुरंग नहीं खोदेंगे बल्कि चाबियां बनाएंगे, वो भी लकड़ियों की। लेकिन ये सुनकर लियोनार्ड उन पर हंसता है क्योंकि लकड़ी की चाबियां टूट जाएगी, लेकिन दोनों उसे मना लेते हैं। फिर मेस में लियोनार्ड जानबूझकर अपनी प्लेट गिरा देता है। तब वहाँ मोंगो आता है। उसके बेल्ट से चाबियां लटक रही थी। तब टिम चाबियों को ध्यान से देखता है। मोंगो लियोनार्ड को प्लेट उठाने नहीं देता, बल्कि इस काम के लिए पोटलक को बुलाता है क्योंकि उसके मुताबिक ये काले लोगों का काम है। ये सुनकर ली कुछ बोल देता है। तब वो उसे पीटने की धमकी देता है। इस समय भी टिम उसकी चाबियों को गौर से देख रहा था। टिम को पोटलक से हमदर्दी है, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकता था। अब टिम चाबियों की ड्राइंग बनाना शुरू करता है। उसे जब भी मौका मिलता वो चाबियों को गौर से देखता, जैसे खेलते समय या फिर हाजिरी देते समय। वो चाबियों को देखने का कोई भी मौका नहीं छोड़ता। फिर एक दिन वो चाबी की सही ड्राइंग बना लेता है। तब उसे समझ में आता है सभी सेल्स के लॉक की एक ही चाबी है। अब चौहत्तर दिन गुजर चुके थे। सभी वुड वर्कशॉप में काम कर रहे थे। समय खत्म होने पर टिम कुछ लकड़ियों के टुकड़े, साइन पेपर, फाइल मतलब कानस और ग्लू अपनी बोतल के पीछे छुपा रहा था और उसे अच्छे से कपड़े से दबा रहा था ताकि वो हिले ना। लेकिन तभी वहाँ मोंगो आता है। उसे डिस्ट्रैक्ट करने ली उसके सामने खीलों का डिब्बा गिरा देता है, लेकिन तभी वो सभी को रोकने कहता है। टिम डर जाता है कि कहीं मोंगो ने उसे देख तो नहीं लिया, लेकिन वो ली को अकेले ही खीले उठाने बोल रहा था। बाद में मोंगो सभी की बोतल खाली करके और अच्छे से हिलाकर देख रहा था। टिम का नंबर आने पर वो उसकी बोतल खाली करता है और अच्छे से हिलाकर देखता है क्योंकि उसे टिम पर शक है, लेकिन उसकी बोतल से कोई आवाज नहीं आती। अब अपने सेल में टिम अपनी बोतल खोलकर लकड़ी के टुकड़े और बाकी चीजें निकालता है। फिर चाबी का पिछला हिस्सा फाइल और साइन पेपर की मदद से बनाना शुरू करता है। बनने के बाद उसे सुखाने लाइट में रखता है और अपने चाबी की ड्राइंग निकालता है। ग्लू सूखने के बाद टिम चाबी का अगला हिस्सा चिपकाता है। फिर फाइल की मदद से चाबी बनाना शुरू करता है और कुछ घंटों की मेहनत के बाद चाबी बना लेता है। अब बारी थी चाबी को टेस्ट करने की। वो अपने सेल के ग्रिल डोर के लॉक में चाबी डालकर घुमाता है। पहली बार तो चाबी आसानी से घूमती है, लेकिन दूसरी बार के लिए टिम को थोड़ी और कोशिश करनी पड़ती है, लेकिन फाइनली दरवाजा खुल जाता है। लेकिन उस ग्रिल को खोलने के बाद टिम के सामने उससे भी बड़ी चुनौती थी, क्योंकि ग्रिल के आगे स्टील का दरवाजा है जिसका की होल बाहर की तरफ है। टिम फिर से निराश हो जाता है।
अगले दिन वो ये बात लियोनार्ड को बताता है कि उन्हें एक बहुत मुश्किल चाबी बनानी है, लेकिन उसे सामने से स्टील के दरवाजे में डालना होगा जिस तक वो पहुंच ही नहीं सकते। उन्हें किसी तरह स्टील के दरवाजे के लॉक तक पहुंचना होगा, वो भी सेल के अंदर रहकर। तभी उनके सामने से मोंगो गुजरता है। तब टिम स्टील डोर की चाबी को भी ध्यान से देखता है और कुछ दिन में ही स्टील डोर की भी चाबी बना लेता है। अब सौ दिन हो चुके थे और वो अपने सेल के बाहर ही सफाई कर रहे थे। लियोनार्ड कॉरिडोर के दरवाजे पर पहरा देता है। फिर टिम जाकर अपनी बनाई चाबी से स्टील डोर के लॉक को चेक करता है। पहले चाबी नहीं घूमती, टिम तुरंत फाइल निकालकर चाबी को और घसता है और अगली बार में चाबी घूमती है और लॉक बाहर आता है। सभी ये देखकर बहुत खुश होते हैं, लेकिन चाबी वापस नहीं घूमती और टिम के ज्यादा ट्राई करने पर चाबी टूट जाती है। सभी बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं। तब वहाँ कोई आने भी वाला था। टिम लकड़ी के टुकड़े निकालने की कोशिश कर रहा था, तभी डेनिस उसकी तरफ एक चाकू फेंकता है। टिम जल्दी लकड़ी के टुकड़े निकालने लगता है, फिर जल्दी से वहां से हट जाता है, लेकिन डोर का लॉक बाहर ही रह गया था। वहाँ एक मोटा गार्ड आता है जो उनकी तरफ देखता तक नहीं। उसके जाने के बाद टिम उस लॉक को मारकर अंदर डालने की कोशिश करता है, लेकिन वो अंदर नहीं जाता। शाम को मोंगो दरवाजा बंद करने आता है, लेकिन उसे टिम के सेल का स्टील लॉक बाहर दिखाई देता है और अंदर टिम घबरा रहा था। मोंगो कुछ सोचता है, लेकिन इसे नजरअंदाज करके आगे बढ़ जाता है और अंदर टिम चैन की सांस लेता है। अगले सीन में हम टिम को विजिटर रूम में देखते हैं। उससे मिलने कोई नहीं आया था, लेकिन ये सीन बहुत खास है जिसके बारे में मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा। वही लियोनार्ड अपने बेटे से बात कर रहा था। यहाँ बात करते समय वो इमोशनल होकर कांच पर हाथ रख देता है। तभी वहाँ मोंगो आकर उससे पीछे हटने कहता है। कुछ बहस होने पर मोंगो उसके बेटे को यहाँ से भिजवाने लगता है और यहाँ आना भी बंद करवा देता है। लियोनार्ड बहुत मिन्नतें करता है, लेकिन मोंगो नहीं मानता। यहाँ पता चलता है लियोनार्ड फ्रांस से है। उसकी बीवी को अभी तक यहाँ आने का वीजा नहीं मिला और यहाँ उसका बेटा अनाथालय में रह रहा है। मोंगो उसे वापस भिजवा देता है। लियोनार्ड को बहुत गुस्सा आता है। उसे अपने बेटे के लिए तड़पता देख मोंगो को बहुत मजा आता है। मुझे तो यहाँ इतना गुस्सा आ रहा था कि मैं क्या बताऊं। अब 142 दिन गुजर चुके थे और पिछले डेढ़ महीने से उन्हें कोई तरीका नहीं मिला था जिससे वो स्टील डोर को अंदर से ही खोल सके। उन्हें लियोनार्ड और उसके बेटे के बारे में भी पता चला था, इसीलिए उन्हें जल्द से जल्द यहाँ से निकलना होगा। तभी लियोनार्ड को एक आइडिया आता है। वो बताता है उसके पास धागा है जिसे वो चाबी के साथ बाहर बांधेंगे, फिर स्टील डोर के की होल से होते हुए चाबी उसमें आ सकती है। ली को ये आइडिया पसंद आता है, लेकिन टिम कहता है अगर उन्होंने चाबी डोर में लगा भी ली तो कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि अगर वो चाबी को घुमा ही नहीं पाए तो चाबी लगाने का मतलब ही क्या होगा। लेकिन ये सुनकर लियोनार्ड नाराज हो जाता है और उससे कहता है वही कोई तरीका बता दे जिससे वो बगल में बनी खिड़की से दरवाजे तक पहुंच जाए। लेकिन तभी वहाँ मोंगो आता है। उसे उनकी आवाज आई थी, लेकिन उसे पता नहीं था वो क्या बात कर रहे थे। उसके पूछने पर वो कहते हैं वो बस ऐसे ही बात कर रहे थे। उसके जाने के बाद ली को लियोनार्ड के हाथ में झाड़ू देखकर एक आइडिया आता है। झाड़ू देखते ही टिम को भी उसकी बात समझ में आती है। फिर वो बाहर जाकर उस स्टील डोर के की होल से बाजू की खिड़की की दूरी नापते हैं, लेकिन झाड़ू वहां तक नहीं पुरती बल्कि थोड़ी छोटी पड़ जाती है। लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं थी, उन्हें बड़े डंडे की झाड़ू आसानी से मिल जाएगी।
फिर एक दिन वर्कशॉप में काम करने के दौरान टिम एक हाथ से घुमाने वाली मशीन को देखता है। उसके चक्के को देखकर उसे एक आइडिया आता है। वो तुरंत एक लकड़ी का टुकड़ा लेता है और उसमें दो होल करता है। फिर अपने झाड़ू के डंडे में होल करता है। लकड़ी के एक साइड के होल को उसने चौकोन कर दिया था। एक साइड में वो झाड़ू फंसाकर उसे स्क्रू से कस देता है। फिर लकड़ी के दूसरे होल में चाबी फंसाता है। फिर चाबी पकड़कर उसे घुमाता है। अब वो लकड़ी का टुकड़ा घूम रहा था लेकिन चाबी नहीं। फिर टिम टूथब्रश में आईना लगाता है। फिर डंडा बाहर निकालकर और आईने की मदद से की होल तक पहुंचता है। थोड़ी कोशिशों के बाद चाबी की होल में चली जाती है लेकिन घूमती नहीं। फिर टिम चाबी को थोड़ी और मॉडिफाई करता है और फिर एक बार कोशिश करता है। उसकी मेहनत रंग लाती है और चाबी घूमती है और लॉक खुल जाता है। टिम बहुत खुश होता है लेकिन वापस निकालते समय चाबी बॉक्स से गिर जाती है। टिम बहुत घबरा जाता है। चाबी उसके सामने ही थी और उसे किसी के आने की आवाज भी सुनाई देती है। टिम तुरंत अपने पास की च्युइंगम चबाता है और उसे डंडे के छोर पर चिपकाकर चाबी से चिपकाता है। पहले चाबी थोड़ी ऊपर आती है लेकिन च्युइंगम और चाबी दोनों ही गिर जाते हैं। लेकिन थोड़ी कोशिश और सब्र के बाद चाबी और च्युइंगम डंडे से चिपक जाते हैं। फिर टिम धीरे से चाबी अंदर ले लेता है। फिर चैन की सांस लेता है। ये बहुत थ्रिलिंग सीन था। अगली सुबह टिम एक्साइटमेंट में खाना खा रहा था। वो ली और लियोनार्ड को बताता है उसने दोनों ही दरवाजे अंदर से खोल लिए हैं। लियोनार्ड को तो पहले यकीन ही नहीं होता, वो एकदम हैरान था। फिर तीनों चेयर्स करते हैं। अगले सीन में टिम गार्डनिंग कर रहा था। ली उसके पास खाद लेकर आता है लेकिन उसमें लकड़ी के टुकड़े थे जो टिम जमीन में गाड़ देता है। उन्हें दीवार की दूसरी तरफ की रोड से कुछ आवाज आ रही थी लेकिन उन्हें बात करते हुए मोंगो देख रहा था। वो आकर ली से पूछताछ करता है और उसका बैग भी चेक करता है। फिर टिम के पास जाता है। टिम कहता है ली उसके लिए खाद लेकर आया था लेकिन ली की ये ड्यूटी नहीं थी। वो टिम को धमकी देकर चला जाता है। सामने ही डेनिस था। वो बताता है वार्डन ने सभी गार्ड्स को फटकार लगाई है, इसीलिए सभी गार्ड्स इतने चौकन्ने हैं। वो आगे कहता है वो जो भी प्लान कर रहा है अगर वो फेल हो गया तो उसे और 25 साल की सजा होगी, नहीं तो स्नाइपर उसे शूट कर देगा क्योंकि ये स्नाइपर साइकोपैथ है। डेनिस को लग रहा था टिम यहाँ से भागने में फेल ही होगा और वो जो भी करेगा उसका असर सभी पर होगा क्योंकि अब वो एक मुहिम का हिस्सा है, इसीलिए टिम उसकी मदद मांगता है। रात में टिम चुपके से बाहर आता है। उसने कॉरिडोर के गेट की चाबी बना ली थी लेकिन आगे और दरवाजे हैं। अगले दिन बाकी लोगों के साथ टिम और ली की बहस हो रही थी क्योंकि उन्हें पता नहीं आगे कितने दरवाजे हैं। लेकिन ये सब सुनकर लियोनार्ड भड़क जाता है। वो कहता है उसे 20 साल की सजा मिली है और वो अभी यहाँ 5 साल से है, लेकिन ये लोग उसे अपने बेटे से 30 मिनट भी मिलने नहीं देते। अब उन्हें एक्शन लेना ही होगा। यहाँ फिर से बहस हो जाती है लेकिन डेनिस सभी को शांत करता है क्योंकि वो सभी एक ही तरफ है, इसीलिए उन्हें लड़ने की जरूरत नहीं। अब 206 दिन गुजर चुके थे। टिम इशारों से पोटलक से अखबार मंगवाता है और पोटलक उससे सिगरेट और साबुन मांगता है। वही ली की ड्यूटी बाहर के सेल के पास लगी थी जहां नए कैदियों के कपड़े बदले जाते थे। ली ध्यान रखता है और मौका मिलते ही दो नए कैदियों के कपड़े अपने कपड़ों के अंदर पहनकर बाहर आ जाता है। वही एक दिन जब टिम पोटलक से अखबार के बारे में पूछ रहा था, मोंगो उन्हें इशारे करते हुए देख लेता है। फिर टिम कचरा फेंकने बाहर जाता है और चुपके से डस्टबिन के नीचे च्युइंगम की मदद से साबुन और सिगरेट चिपका देता है और डस्टबिन में से अखबार ले लेता है। अब 206 दिन गुजर चुके थे। मोंगो टिम का चश्मा लेकर आता है क्योंकि उसने दूसरा चश्मा मंगवाया था, लेकिन यहाँ मोंगो उसे एक बुरी खबर सुनाता है कि उन्होंने उस काले भालू मतलब पोटलक को फांसी दे दी है और मजे से बताता है कैसे वो फांसी के फंदे पर तड़प रहा था। ये सुनकर टिम को बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन वो कुछ कर भी नहीं सकता था। वो डेफनी की फोटो देखकर उससे किया वादा याद करता है कि वो गिव अप नहीं करेगा। रात में टिम और लियोनार्ड सेल से बाहर निकलते हैं। फिर वो कॉरिडोर का ग्रिल डोर खोलते हैं। उनके सामने ही नीचे जाने के लिए सीढ़ियां थी। वो दबे पाव बिना आवाज किए नीचे उतरते हैं। नीचे एक और ग्रिल का गेट था। टिम अपनी चाबी लगाकर उसे खोलने की कोशिश करता है, लेकिन वो चाबी काम नहीं करती। तब टिम दूसरी चाबी निकालता है। इस समय टिम को बहुत ज्यादा पसीना आ रहा था। उसके पसीने की कुछ बूंदें जमीन पर गिरती है। टिम की दूसरी चाबी से लॉक खुलने लगता है, लेकिन तभी उन्हें किसी की आहट सुनाई देती है। वो धीरे से चाबी निकाल कर पीछे हटते हैं। उन्हें किसी की परछाई दिखाई देती है क्योंकि वो मोटा गार्ड वहाँ आ रहा था। दोनों जल्दी से सीढ़ियों के नीचे बनी अलमारी में घुस जाते हैं, लेकिन दरवाजा अंदर से पकड़ने के लिए बहुत छोटा स्क्रू था। लियोनार्ड किसी तरह उसे पकड़े हुए था। वो गार्ड ग्रिल गेट खोलकर आने वाला था, तभी लियोनार्ड से दरवाजा छूट जाता है, लेकिन वो बस थोड़ा सा ही खुला था। दोनों उस गार्ड की परछाई देखते हैं, लेकिन लकीली वो गार्ड अलमारी पर ध्यान नहीं देता और सीढ़ियों से ऊपर जाने लगता है। दोनों उसके पैरों की आवाज सुनते हैं। उसके जाते ही दोनों अलमारी से निकलकर आगे बढ़ते हैं। अगले ग्रिल गेट के पहले उस गार्ड का कैबिन था। फिर दोनों उस गेट तक जाते हैं। टिम वहाँ अपनी चाबी लगाता है और वहाँ की चाबी परफेक्ट थी। ये देखकर लियोनार्ड बहुत खुश होता है। उसके आगे एक स्टील गेट था। टिम उस पर अगली चाबी ट्राई करने लगता है। वही ऊपर वो गार्ड सभी सेल्स चेक कर रहा था। दोनों ने कंबल के नीचे तकिए रख दिए थे, जिससे ऐसा लगे दोनों ओढ़कर सो रहे हैं। उसके आखिरी सेल चेक करते ही डेनिस जोर से खांसता है। उसकी आवाज टिम और लियोनार्ड तक आती है। वो समझ जाते हैं ये एक इशारा है। वो फौरन वहां से वापस जाते हैं। फिर एक एक करके गेट बंद करते हुए फिर से अलमारी में छुप जाते हैं। गार्ड नीचे आता है, लेकिन ग्रिल गेट के पास उसे कुछ पानी की बूंदें दिखाई देती है। वो अपने आसपास देखने लगता है। वही अलमारी के अंदर टिम बहुत मुश्किल से खड़ा था। उसका पूरा वजन एक बॉक्स पर था, लेकिन वो गार्ड ज्यादा नहीं सोचता और वहां से चला जाता है। उसके जाने के बाद दोनों भी बाहर आते हैं और चुपचाप ऊपर चले जाते हैं। टिम एक चाबी को डिसेंबल करता है और अपने मग में रख देता है, जिसमें वो टूथब्रश के साथ और भी कई दूसरी चीजें रखा करता है। अब सुबह होती है। मोंगो के साथ वार्डन भी उसके सेल में आता है। टिम अभी तक सो रहा था। वो उसे उठाकर पूछता है क्या वो बीमार है? नहीं तो वो अभी तक सो क्यों रहा है? उसे हर बेल पर उसका काम करना है, जैसे उठने की बेल पर उठना, खाने की बेल पर खाना। लेकिन यहाँ टिम बस उससे सॉरी कहता रहता है। लेकिन वार्डन को उस पर शक हो गया था। उसके मुताबिक वो इसीलिए सो रहा था क्योंकि वो रात में जाग रहा है। वार्डन फिर उससे पूछता है वो रात में जाग क्यों रहा है, लेकिन टिम बस उससे सॉरी कहता रहता है। वार्डन उसे बाहर भेजता है। बाहर टिम देखता है सभी के सेल्स को चेक किया जा रहा है। यहाँ लियोनार्ड चिल्ला रहा था क्योंकि गार्ड उसके बेटे के लेटर्स भी वहाँ रहने नहीं देते।
वही वार्डन खुद टीम का सेल चेक कर रहा था। वो उसे अंदर बुलाता है। उसके पास एक बुक थी जो उसे फिर से दिखनी नहीं चाहिए। तभी उसके हाथ से टीम का मग गिर जाता है। उसे पहले टीम के पेरेंट्स की फोटो दिखती है। यह टीम बहुत डर जाता है क्योंकि चाबियों के टुकड़े भी वही पड़े थे। वार्डन को भी वो दिख जाते हैं। वो उसे उठाकर टीम से पूछता है ये क्या चीज है। तब टीम अपने आप को संभालते हुए उसे दिखाता है उसने फोटो को रखने के लिए इसे बनाया है और उसे फोटो रखकर दिखाता है। वार्डन इसे बहुत स्टूपिड आइडिया कहता है। फिर वो उसकी झाड़ू देखता है जिसके पीछे छेद था, लेकिन टिम ने उससे रस्सी बांधकर उसे लटका रखा था। वार्डन कहता है वो चीजों को बिल्कुल औरतों की तरह रखता है और हाथ में झाड़ू लिए उससे पूछता है यहाँ कुछ गलत तो नहीं, और हुआ भी तो वो उसे ढूंढ लेगा। अरे बेवकूफ, सब तेरे हाथ में ही तो है। वो झाड़ू टिम को देकर चला जाता है। उसके जाने के बाद टिम बड़ी मुश्किल से खुद को संभालता है। आप सोच रहे होंगे वार्डन इतना बेवकूफ कैसे हो सकता है कि उसने चाबी नहीं पहचानी, तो बहुत सिंपल सी बात है। इस मूवी के आने से पहले आपने कभी सोचा था कि कोई कैदी जेल के दरवाजों की चाबियां बनाकर भाग सकता है, वो भी लकड़ी की चाबी बनाकर? तो बस 1975 में कोई फासिस्ट जेलर ये कैसे सोच सकता था। अब यहाँ टिम की हालत खराब होने लगी थी क्योंकि उसके पैनिक अटैक बहुत बढ़ गए थे। अब टिम अपनी चाबियां दूसरी जगह रखने लगा, जैसे लाइब्रेरी के बुक शेल्फ के नीचे, लॉन्ड्री के कपड़े धोने के पाउडर की बकेट के अंदर। रात में जब एक दरवाजा बंद होता तब दूसरा दरवाजा खुलता। वो रोज दरवाजे खोलकर सोचते कहाँ से भागे। ऐसे ही कई दिन गुजर गए। इस बीच टीम ने कई सारी चाबियां बनाई। अब 404 दिन गुजर चुके थे। टीम किसी डेंटिस्ट के पास था। डॉक्टर कहती है उसका दांत निकालने के लिए सर्जरी करनी पड़ेगी, जिसके लिए उसे बाहर जाना होगा। मोंगो उसे बाहर लेकर जाता है। अंदर आने के लिए तीसरा और बाहर जाने के लिए लास्ट थर्ड इलेक्ट्रिक गेट था, जिसके बाद एक सफेद दरवाजा है और उसके बाद एक आखिरी दरवाजा। दरअसल ये जेल का पिछला रास्ता है। मोंगो जब उसे बाहर लेकर आता है तब टीम देखता है जेल के एक तरफ का काम चल रहा है, जहां वो गन टावर बना रहे हैं। लेकिन अभी फिलहाल स्नाइपर वहां से उन्हें देख नहीं सकता। लेकिन गन टावर बनने के बाद उनका वहां से बचकर भागना नामुमकिन हो जाएगा। अब टिम के दिमाग में यहाँ से भागने का पूरा प्लान आ गया था, जिसे उसे जल्द से जल्द अंजाम देना होगा। फिर वो अपने जैसे सभी एक्टिविस्ट को अपने साथ चलने बोलते हैं, लेकिन कोई भी उनके साथ चलने तैयार नहीं था क्योंकि सभी को पकड़े जाने का डर था और उन सभी ने यही रहकर फासिस्ट के खिलाफ लड़ने का फैसला किया था, क्योंकि अगर फल खाना है तो बीज को तो सड़ना ही पड़ता है। लेकिन लियोनार्ड कहता है उन्हें इस बात का जिंदगी भर पछतावा होगा। टिम भी चला जाता है क्योंकि कम से कम उसने ट्राई तो किया। फिर डेनिस अपने बच्चों की फोटो देखकर बहुत रोता है। उसके पास एक टूथपेस्ट था जिसके अंदर इस जेल और आसपास के एरिया का मैप है। ट्यूब के ऊपर वो थोड़ा टूथपेस्ट लगा देता है। अगले सीन में हम देखते हैं मोंगो सभी को अपने सेल के पास लेकर आता है। टीम उस टूथपेस्ट को बेड पर देखता है जिसे वहाँ डेनिस ने रखवाया था। मोंगो भी उस टूथपेस्ट को देखता है। तभी वहाँ वार्डन आता है और टीम को बाहर भेजकर फिर उसका सेल चेक करने लगता है। उसके जाने के बाद टीम उस टूथपेस्ट को ढूंढता है और फाइनली उसे वो मिल जाता है। फिर टीम उस मैप को एक लकड़ी में फंसाकर ली को देता है। वो भी मैप को ठीक से समझ लेता है। गार्ड की ड्यूटी खत्म होते ही सभी बाहर जाने लगते हैं। उनके बाहर जाते ही टीम अपना दरवाजा खोलता है। अभी शाम का समय था, अंधेरा होने में कुछ समय बाकी था। टीम चड्डी बनियान में बाहर आता है, फिर ली का दरवाजा खोलता है, लेकिन इसी समय उस मोटे गार्ड का पेट खराब होने से वो टॉयलेट जाता है।
टिम डेनिस से कहता है अभी भी देर नहीं हुई, वो उनके साथ चल सकता है, लेकिन डेनिस मना कर देता है। फिर दोनों लियोनार्ड को बाहर निकालते हैं। उसके सेल के बाद ही एक बंद पड़ी सीढ़ियां थी जहां उन्होंने कपड़े लटका रखे थे, लेकिन इस तरफ वो गार्ड का टॉयलेट फ्लश नहीं होता, इसीलिए वो सीढ़ियों के नीचे उस अलमारी के पास आता है ताकि वहां से कुछ ले सके जिससे फ्लश ठीक हो जाए। इधर तीनों भी एक जगह कपड़े बदलते हैं। उस अलमारी के स्क्रू पर उन्होंने एक पिन बांध रखी थी ताकि दरवाजा पकड़ सके, लेकिन वो पिन गिर जाती है। गार्ड उस पिन को देख लेता है। ऊपर वो तीनों पैंट पहनकर कॉरिडोर के ग्रिल गेट के पास आते हैं, लेकिन उन्हें गार्ड की आवाज आती है। उसके जाते ही तीनों दरवाजा खोलकर नीचे जाते हैं, लेकिन उनके नीचे जाते ही वो वापस आ रहा था, इसीलिए तीनों उस अलमारी में जाते हैं। उन्हें पता नहीं था गार्ड यहाँ से अभी ही कुछ लेकर गया है। वो तीनों अलमारी के अंदर जाते हैं, लेकिन वहाँ वो पिन भी नहीं थी। गार्ड वापस आने ही वाला था, इसीलिए टीम उस स्क्रू को वैसे ही पकड़कर दरवाजा बंद करता है। गार्ड वो चीज लेकर वापस आ रहा था, लेकिन ऊपर डेनिस अपने सेल का लाइट फोड़ता है और शॉर्ट सर्किट होने से वहाँ के सभी सेल्स के लाइट चली जाती है। वो गार्ड अलमारी के पास पहुंच ही गया था, लेकिन डेनिस जोर जोर से चिल्लाकर उसे बुलाने लगता है। ये उन लोगों का ही प्लान था ताकि उनके अलमारी में जाते ही कैदी गार्ड को ऊपर बुला ले। फिर एक एक करके सभी कैदी चिल्लाने लगते हैं। वो गार्ड एकदम अलमारी के सामने ही था और बड़ी मुश्किल से टीम ने उस स्क्रू को पकड़ रखा था। इतना शोर सुनकर गार्ड को ऊपर जाना ही पड़ता है और तीनों बाल बाल पकड़ाते पकड़ाते बचते हैं। उसके जाते ही वो तुरंत वहां से निकलते हैं और उस स्टील डोर तक पहुंचते हैं जिसके पहले उस गार्ड का कैबिन था। वो चाबी से डोर खोलकर उसके पार जाते हैं। इसके बाद एक और ग्रिल गेट के बाद इलेक्ट्रिक डोर था। लियोनार्ड वापस जाता है क्योंकि इलेक्ट्रिक डोर से अलार्म अटैच है, उसे बटन से ही खोलना होगा वरना अलार्म बज जाएगा। बटन उस गार्ड के कैबिन में है। टिम पहले वाला डोर खोलकर उसका इंतजार करता है। कुछ ही सेकंड्स में इलेक्ट्रिक डोर खुल जाता है और तुरंत बाद ही लियोनार्ड भी वापस आ जाता है। वो उस दरवाजे को लॉक करते हैं। अब उनके सामने व्हाइट डोर था। यह टिम कहता है इसके लिए दूसरी चाबी है, लेकिन लियोनार्ड कहता है कोई और चाबी है। यह दोनों में थोड़ी बहस भी होती है, लेकिन टिम किसी भी चाबी से उस डोर को खोल नहीं पाता। लेकिन लियोनार्ड अपने पास की चाबी से उस डोर को खोल देता है। वो टिम को बताता है इस लॉक को खोलने के लिए चाबी पूरी तरह अंदर डालकर घुमानी होती है। अब इसके बाद एक आखिरी डोर था। टिम बाहर देखता है गेट अभी भी खुला था, जहां से उन्हें सड़क दिख रही थी। बाहर उनकी आजादी है। तीनों एक दूसरे के गले मिलते हैं। फिर टिम लॉक खोलने चाबी लगाना शुरू करता है, लेकिन सारी चाबियां ट्राई करने के बाद भी वो लॉक नहीं खुलता। सभी बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं क्योंकि वो यहाँ तक पहली बार पहुंचे थे। लियोनार्ड सबसे ज्यादा फ्रस्ट्रेट होता है। टिम कहता है उन्हें वापस जाना होगा और इस दरवाजे की भी चाबी बनानी होगी, लेकिन लियोनार्ड मरने तैयार था, लेकिन वापस जाने नहीं। फिर लियोनार्ड देखता है उस दरवाजे का लॉक लकड़ी के फ्रेम में जा रहा है जो खोखली है। लियोनार्ड छेनी से फ्रेम को तोड़ने लगता है। ये देखकर टिम बहुत घबरा जाता है क्योंकि इससे बहुत आवाज हो रही थी। वो लियोनार्ड को रुकने बोल रहा था। टिम अंदर जाकर देखता है उस मोटे गार्ड ने आवाज तो नहीं सुनी क्योंकि आवाज कॉरिडोर तक आ रही थी। लेकिन टिम जब वापस आकर देखता है दरवाजे की फ्रेम लगभग टूट गई थी।
जिसमें लॉक दिख रहा था, इसीलिए वो लियोनार्ड को कंटिन्यू करने बोलता है। पांच दस बार वार करने पर लॉक बाहर आ जाता है और ये दरवाजा भी खुल जाता है। फिर तीनों भी कपड़े और जूते पहनकर तैयार होते हैं। फिर वो धीरे से दरवाजा खोलते हैं। गेट उनसे कुछ ही दूरी पर था। फिर वो धीरे धीरे बाहर आते हैं, लेकिन स्नाइपर उसी तरफ आ रहा था। लेकिन सही समय पर टिम उसे देख लेता है और वो तीनों एक दीवार के पीछे छुप जाते हैं। वो आईने से उस पर नजर रखते हैं। उसके जाते ही सबसे पहले टिम बाहर आता है, उसके बाद दोनों भी आते हैं। फिर वो मैप देखते हैं कि उन्हें किस तरफ जाना है। फिर वो रोड पर आगे बढ़ते हैं, लेकिन टिम देखता है बाहर ही मोंगो खड़ा किसी से बात कर रहा है, लेकिन तीनों अपना सिर नीचे करके आगे बढ़ते हैं। आगे उनके सामने से दो गार्ड भी जाते हैं, लेकिन उनका ध्यान कहीं और था। ऐसे ही वो जेल से काफी दूर निकल आते हैं। फिर वो एक टैक्सी स्टैंड तक पहुंचते हैं, जहां व्हाइट लोगों की टैक्सी अलग थी और ब्लैक लोगों की अलग। फिर तीनों खुद पर काबू रखते हुए एक ब्लैक टैक्सी ड्राइवर के पास जाते हैं। टिम उसे अपने पास के सारे पैसे देकर चलने कहता है। वो उन्हें व्हाइट लोगों की टैक्सी के पास जाने कहता है, लेकिन टिम उसे ही चलने बोलता है। फिर वो टैक्सी में बैठकर वहां से निकल जाते हैं। अगली सुबह मोंगो सभी को उठाने उनके सेल्स खोलता है। सबसे पहला सेल टिम का ही था। कुछ ही देर में मोंगो देखता है टिम बाहर नहीं आया। वो उसे उठाने उसके सेल में जाता है, लेकिन जैसे ही वो उसे मारकर उठाने की कोशिश करता है, बिस्तर पर कोई नहीं था। मोंगो घबराहट में बाहर आता है। वो तुरंत नीचे भागता है क्योंकि इससे उनकी नौकरी चली जाएगी। और बाकी सभी कैदी हंस रहे थे क्योंकि उन्होंने कर दिखाया। फिर हमें वो समय दिखाया जाता है जब वो टैक्सी में थे। प्रेटोरिया शहर से बाहर जाते ही तीनों बहुत चिल्लाते हैं, साथ ही उनकी आंखों में आंसू थे। टिम वो चाबी अपने पास ही रखता है, उसके भी आंखों में आंसू थे। फिर हमें बताया जाता है साउथ अफ्रीका में सबसे बड़ी खोज चली, लेकिन वो लोग सीमा पार करके पहले मोजाम्बिक, फिर तंजानिया और लंदन चले गए। लंदन में तीनों फिर से एएनसी में शामिल हुए और रंग भेद के खिलाफ अपनी मुहिम जारी रखी। वो उन्नीस सौ इक्यानवे तक साउथ अफ्रीका में माफी दिए जाने तक वो भगोड़े ही घोषित रहे। जेल में बाईस साल रहने के बाद डेनिस को उन्नीस सौ पचासी में रिहा कर दिया गया और वो अपने परिवार से मिला। उनके भागने के बाद टिम की गर्लफ्रेंड डेफनी को नौ दिन तक जेल में रखा गया। उसके बाद टिम कभी डेफनी से मिल नहीं पाया। बहुत कोशिशों के बाद उन्नीस सौ बयानवे में साउथ अफ्रीका और बाकी देशों में रंग भेद खत्म हुआ और उन्नीस सौ चौरानवे में एएनसी के नेता नेल्सन मंडेला साउथ अफ्रीका के पहले ब्लैक प्रेसिडेंट चुने गए। और इसी के साथ ये मूवी भी यही खत्म होती है। मूवी के एंड में हमें असली टिम जेंकिंग, फिर स्टेफन ली और डेनिस गोल्डबर्ग की फोटो दिखाई जाती है, लेकिन लियोनार्ड की नहीं, शायद उसकी फोटो अवेलेबल ना हो। मैंने आपको बताया था एक सीन याद रखिएगा। इस सीन में सबसे खास बात यह है, यहाँ टिम का रोल करने वाले डैनियल रेडक्लिफ तो बैठे ही है, लेकिन उसके साइड में असली टिम जेंकिंग बैठे हैं, जिन्होंने इस मूवी में छोटा सा कैमियो किया है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये मूवी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही अमेजिंग मूवीज के एक्सप्लेनेशन देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। Peace out.